Hello guys, this is Swati और मैंने मूवी देखी the swimmers जो कि netflix पर अवेलेबल है। लगभग सवा दो घंटे की लेंथ वाली ये मूवी आपको उस देश में रहने वाले लोगों की जो प्रॉब्लम्स है वो दिखाती हैं जिसका ताना बाना अब टूटने लगा है। उन्होंने तो ये समझकर वहाँ पर घोंसला बनाया था या घर बनाया था कि ये पेड़ बहुत मजबूत है, बट जब वो पेड़ की जड़ें हल्की हो जाती हैं, टूटने लगती हैं और वो तब उनके अस्तित्व पर, जो लोग वहाँ रह रहे हैं उनके अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है और वो नहीं समझ पाते हैं कि अब वो किससे आइडेंटिफाई हों, क्या करें और इधर उधर भागने लगते हैं। तो बहुत सारे कैरेक्टर्स को लेकर ये मूवी चलती है जो आगे आगे आते रहते हैं मूवी में और उनके थ्रू जो रिफ्यूजी प्रॉब्लम है उसको बहुत करीब से जानने में हमें मदद करते हैं। सो, इस मूवी को देखकर मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा ये मैं आपसे शेयर करती हूँ और आप डिसाइड करेंगे कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। इससे पहले अगर आप नए आए हैं देन प्लीज़ सब्सक्राइब, और अगर अपने पुराने व्यूअर हैं और इस वीडियो से आपका मूवी देखने का ज़रा सा भी मन बनता है आ, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर मूवी देखी है तो अपने इंसाइट्स शेयर कर सकते हैं। So about this movie the Swimmers, इसमें एक खुशहाल परिवार दिखाया गया है। 2011 का टाइम है दमस्कस में और आ, बहुत अच्छी फैमिली है जिसमें तीन बच्चियां हैं। फादर अपनी बच्चियों को ट्रेन कर रहे हैं क्योंकि वो पहले स्विमर रह, हो रह चुके हैं। आ, बिल्कुल आपको दंगल मूवी की यहाँ पर याद आ सकती है और उनकी बहुत हाई एक्सपेक्टेशन है अपनी बच्चियों से क्योंकि उनके कोई लड़का नहीं है, तो अपनी बड़ी दो लड़कियों के, जिसमें जो युसरा है बीच वाली लड़की, वो बहुत अच्छी स्विमर है, जो सारा बड़ी है उससे ज़्यादा अच्छी, सत्रह साल की है वो और अभी एटीन की होने वाली है। अब बहुत ज़्यादा अपनी बच्चियों के फ्यूचर के लिए इनके प्लान्स हैं, अपनी बच्चियों को स्ट्रिक्टली ट्रेन कर रहे हैं और ओलंपिक में उनको तैरते हुए देखना चाहते हैं। यही सारी चीज़ें चल रही होती हैं कि सीरिया का सारा ताना बाना हिलने लगता है, बहुत ज़्यादा बॉम्ब ब्लास्ट होने लगते हैं, मिलिट्री वगैरह इधर उधर आ जाती है। तो ये बच्चियाँ अपने फादर को ये मनाती हैं कि ये यूरोप चली जाएँ और इनको जर्मनी बर्लिन जाना है, वो इनके लिए सेफेस्ट है आ, क्योंकि बहुत सारी मौतें जो इनके जानने वाले हैं उनकी हो रही हैं जगह जगहों पर और लोग यहाँ से छोड़ के जा रहे हैं और बाद में अपनी फैमिली को वहाँ से बुला लेंगी। तो ये जो जर्नी है सीरिया से लेकर बर्लिन तक की इन बच्चियों की, वो बहुत ज़्यादा, और ये अपने कज़न को लेकर, देखिए पेरेंट्स तो जाने वाले नहीं, उनके पास एक छोटी और बच्ची है, ये अपने कज़न के साथ ये दोनों निकलती हैं और किस तरीके से समुद्र के रास्ते होकर और बंद ट्रक्स में, और उसके बाद इनके पर, पर एक रेप अटेम्प्ट भी होता है और धीरे धीरे सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं रिफ्यूजी कैंप से बचने के लिए, क्योंकि अगर रिफ्यूजी कैंप में पहुंच जाएंगे तो उनके फिंगरप्रिंट्स ले लेंगे तो वहीं पर बंध के रह जाएंगे, इनको खुला घूमने नहीं दिया जाएगा। और साथ ही साथ बाकी कुछ लोग जो इनके साथ सफ़र में आते हैं, उन जिनके पास छोटे छोटे बच्चे हैं, तो देखने में बहुत ज़्यादा भयावह लगता है। और फिर अपनी सिचुएशन, जिस सिचुएशन में हम लोग बैठे हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, चाहे कितनी भी आप मुसीबत में हो इस समय, लेकिन वो जो चीज़ उसमें दिखा रहा है वो बहुत एक्सट्रीम लगती है। सो ये मूवी मुझे लाइफ ऑफ पाई की जो एक सर्वाइवल कहानी थी जिसमें वो पाए समुद्र के रास्ते से जा रहा था, तो एक इसका काफ़ी लंबा सीक्वेंस है जिसमें ये जो है सी में जाते हैं और वो बोट भी कौन सी बोट होती है वो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। तो थ्रिल देखिए, ये रियलिस्टिक मूवी है, लेकिन इसमें जो थ्रिल है, जो सस्पेंस है और जो कनेक्टिविटी है वो शुरू से आखिरी तक बनी रहती है। बेहतरीन एक्टिंग युसरा और सारा दोनों ने किया है। मैं उनके नाम नहीं जानती हूँ जिन्होंने एक्ट किया है, कैरेक्टर प्ले किया है, उनका बेहतरीन एक्टिंग है और दोनों बहुत अच्छी भी लगी हैं। सो मैं ये आपको मूवी रिकमेंड करूँगी ये देखने के लिए कि जिस वॉर का क्या नतीजा होता है, जिस कंट्री में वॉर शुरू हो जाता है वहाँ पर कितने लेवल्स की प्रॉब्लम आती है और किस किस तरीके से लोग अपने जो फ्यूचर में सोच रखा था वो सारा ध्वस्त हो जाता है। So do watch this. That's it, bye.